Hello guys, welcome back to my channel. Guys, आज मैं Close Friend Season 2 episode 4 का hindi explanation आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। अगर आप लोगों ने प्रीवियस एपिसोड्स नहीं देखा है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, प्लीज चेक इट आउट। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। एपिसोड 4 की शुरुआत में दिखाया जाता है टाइफून गुस्सा होकर रूम में चला जाता है। पियर्स जाके डोर पे नॉक करता है और कहता है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? टाइफून आके डोर ओपन करता है। पियर्स कहता है, आई एम सॉरी, मुझे नहीं पता मॉम को क्या हो गया है, वो आमतौर पर ऐसी नहीं है। टाइफून कहता है, क्या तुमने कभी उन्हें हमारे बारे में बताने के बारे में सोचा है? पियर्स कहता है, जरूर, हर वक्त। टाइफून कहता है, तो तुमने कुछ कहा क्यों नहीं? पियर्स कहता है, मॉम ने मुझे अचानक पकड़ लिया, मैं रेडी नहीं था, मुझे पता है कि मुझे उन्हें बताना होगा, लेकिन आज नहीं, इस सिचुएशन में नहीं फोन। टाइफून कहता है, क्यों नहीं? क्या ये इतना डरावना है कि तुम्हें मेंटली प्रिपेयर होने के लिए टाइम चाहिए? तुम सच को स्वीकार करना नहीं चाहते या फिर तुम हमारे रिलेशनशिप को लेके शर्मिंदा हो? पियर्स कहता है, ऐसा नहीं है फोन, थोड़ा सा और वेट करो, मैं मॉम से बात करने के लिए सही समय ढूंढ निकालूंगा, लेकिन अभी नहीं। टाइफून कहता है, जैसे मेरे पास और कोई चॉइस है, और डोर फटाक से बंद कर देता है। फिर पियर्स दूसरे रूम में जाके म्यूजिक सुनने लगता है। वो बहुत अपसेट होता है और रो रहा होता है और टाइफून भी रो रहा होता है। फिर जेडाई और रे को दिखाया जाता है, वो सो रहे होते हैं, लेकिन जेडाई जागा हुआ होता है। वो रे की तरफ देखता है, तभी उसके फोन पे एक नोटिफिकेशन आती है। वो उसे देखता है और चौंक जाता है। फिर वो किसी को कॉल करता है और वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट डे मॉर्निंग रे देखता है जेडाई उसके पास में नहीं है। फिर वो अपना फोन देखता है और वो भी चौंक जाता है। वो देखता है उसके और जेडाई के फोटोज सोशल मीडिया में वायरल हो गए हैं। फिर स्टूडियो का सीन दिखाया जाता है। पाई कहता है, ये फोटोज बाहर कैसे निकले? तुम्हें क्या कहना है जेडाई? जेडाई कहता है, कुछ भी नहीं, मैं अपने घर पे था और किसी ने मेरी फोटोज ली, ये मेरी प्राइवेसी का उल्लंघन है, आपको उस व्यक्ति को खोजना चाहिए। पाई कहता है, ये अलग कहानी है, ये अथॉरिटीज को संभालना है, लेकिन तुम अपने फैंस से क्या कहने वाले हो कि जेडाई का एक सीक्रेट लवर है, जेडाई का एक बॉयफ्रेंड है? जेडाई कहता है, उन्हें सच बता देंगे। वो ग्रूमर कहता है, इसका नाम है आउन। आउन कहता है, जेडाई तुम मेरे साथ छह साल से हो, हमें पहले कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। तुम्हें दूसरों से बेहतर तरीके से जानना चाहिए कि सिंगल रहना तुम्हारे कॉन्ट्रैक्ट का एक कंडीशन है। जेडाई कहता है, लेकिन वो कॉन्ट्रैक्ट पहले तीन साल के लिए वैलिड है, अब मैं लॉयल्टी के बाहर हूँ।
आउन कहता है, तुम मुझे ऐसे नहीं बोल सकते, हमें एक साथ ज़िम्मेदारी लेनी होगी, स्पॉन्सर बाहर खींच सकते हैं और फिर मिलिन के साथ शिप पेयरिंग प्रोजेक्ट है, सिर्फ़ मैं अफेक्टेड नहीं होऊँगा, पाई की म्यूज़िक कंपनी भी होगी। जेडाई कहता है, I am sorry, आप नुकसान के मुआवजे की मांग कर सकते हैं मिस्टर पाई, मैं इसके साथ खुश हूँ। पाई कहता है, मैं ऐसा नहीं करूँगा, लेकिन ऐसा दोबारा मत होने देना। मुझे लगता है तुम्हें उस लड़के से इसी वक्त ब्रेकअप कर लेना चाहिए। एटलीस्ट ये तब तक किया जा सकता है जब तक कोलैब प्रोजेक्ट चालू है। जेडाई कहता है, उस लड़के का एक नाम है, उसका नाम है रे, और वो बहुत लंबे समय से मेरा फैन रहा है, मेरे फेमस होने से पहले से वो मेरे लिए स्पेशल है, मैं उसके साथ ब्रेकअप नहीं कर सकता। टीना कहती है, मैं समझ रही हूँ कि ये एक पर्सनल मैटर है, लेकिन ऐसा कुछ बाहर मत आने दीजिए। अगर आप छुपा के नहीं रख सकते तो ऐसा कुछ मत कीजिए, और अगर आप नहीं कर सकते तो उसके साथ सीरियस मत होइए। पाई जेडाई से कहता है, ऑल राइट, पर्सनल मैटर्स को भूल जाओ। क्या तुम बिजनेस की ज़िम्मेदारी लेने जा रहे हो और कैसे? मुझे बहुत सारे एम्प्लॉइज का देखभाल करना होता है। जब से तुम्हारी न्यूज़ बाहर आई है सबकी नींद उड़ गई है। गाने की कॉन्सेप्ट आप काम नहीं करेगा, वो डिप्रेस्ड लड़की और मुफट लड़के की कहानी। पियर्स, इसे ठीक करो। अगर हम इसी कॉन्सेप्ट से चिपके रहेंगे तो इसे कौन खरीदेगा? कोई भी इसे विश्वास नहीं करेगा। फिर टीना से कहता है, टीना एज ए प्रमोटर तुम्हारे पास इसके लिए क्या सोल्यूशन है? टीना कहती है, मुझे पहले अपनी टीम से बात करनी होगी। टाइफून कहता है, खुन पाई, क्योंकि चीजें पहले से वैसे ही है, फैंस इस चीज को अप्रिशिएट कर सकते हैं। अगर पीजेडाई झूठ ना बोल के सिर्फ सच कहे, लोगों का प्यार करना गलत नहीं है, उसने किसी का मर्डर नहीं कर दिया, हमें इसे क्यों छुपाना है? पाई कहता है, wow, he is on fire, Tina वो तुम्हारे अंडर है। और पाई वहाँ से बाहर चला जाता है। टीना भी उसके पीछे आती है और कुछ कहने जाती है तो पाई कहता है, आउन के साथ बात करो और इसका सोल्यूशन ढूंढ निकालो कल शाम होने से पहले, और चला जाता है। फिर टाइफून और पियर्स भी बाहर आते हैं। उसके बाद आउन और जेडाई भी। तभी वहाँ पे मिलिन आती है। आउन मिलिन से कहता है, तुम चिंता मत करो मिलिन, तुम अफेक्टेड नहीं होगे, हमारा सारा प्रोजेक्ट अभी भी आगे बढ़ने वाला है। मिलिन कहती है, मुझे बोलना अगर मैं किसी तरह आपकी मदद कर सकूँ तो। आउन कहता है, thank you so much, actually मैं तुमसे कहने वाला था कि सोशल मीडिया पे थोड़ा ज्यादा पोस्ट करने के लिए ताकि फैंस एंगेज्ड रहे। मिलिन कहती है, जरूर, मैं रिपोर्टर्स को ये भी बोल सकती हूँ कि मैं जेडाई की गर्लफ्रेंड हूँ। आउन कहता है, क्या सच में? ये बहुत हेल्पफुल होगा, थैंक यू मिलिन, तुम बहुत अच्छी हो। और वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। तभी जेडाई मिलिन को बुलाता है।
फिर टाइफून और पियर्स को वॉशरूम में दिखाया जाता है। पियर्स कहता है, फून, क्या तुम अभी भी मुझसे गुस्सा हो? तुमने सुबह मेरे साथ आने के लिए मना कर दिया। टाइफून कहता है, पर्सनल चीजों के बारे में घर में बात करेंगे। पियर्स कहता है, ये वही है जिसके बारे में मैं तुम्हें वार्न करना चाहता हूँ। मीटिंग के दौरान वो कहना ठीक नहीं था। टाइफून कहता है, वो कैसे ठीक नहीं था? पाई ने पूछा तो मैंने बोल दिया जो कुछ भी मेरे मन में था। पियर्स कहता है, तुम फिर से दूर हो रहे हो। मैं कहने वाला था कि तुम अपने मन की बात कह सकते हो, लेकिन तुम्हें पहले वो टीना के साथ डिस्कस करना चाहिए था और मीटिंग के बीच में उसे इस तरह से ह्यूमिलिएट नहीं करना चाहिए था। टाइफून कहता है, मैं उसे ह्यूमिलिएट नहीं करना चाहता था। पियर्स कहता है, ओके, मैं जानता हूँ कि तुम्हारा वो मतलब नहीं था, लेकिन तुम्हें उससे माफी मांगनी चाहिए, नहीं तो तुम्हारा यहाँ पे एक कठिन समय आने वाला है, तुम जानते हो। टाइफून कहता है, क्या तुम श्योर हो जो इंसान ह्यूमिलिएट हुआ है वो टीना है और तुम नहीं? पियर्स कुछ कहने जाता है तो टाइफून फिर से कहता है, और कोई वार्निंग? अगर नहीं है तो मैं अपने काम पे वापस जा रहा हूँ। और वो चला जाता है। फिर जेडाई और मिलिन को दिखाया जाता है। मिलिन कहती है, आप मुझसे बात करना चाहते थे? जेडाई कहता है, मैं जानता हूँ कि तुम आउन को हेल्प करने की कोशिश कर रही हो, लेकिन तुम्हें इतनी दूर जाने की जरूरत नहीं थी। मिलिन कहती है, आपका मतलब आपकी गर्लफ्रेंड होने का नाटक करना? जेडाई कहता है, हाँ, मैं दूसरे लोगों को इसमें शामिल करना नहीं चाहता। मिलिन कहती है, इट्स ओके, मैं खुश हूँ कि मैं आपकी मदद कर पा रही हूँ, आखिर समस्याओं का समाधान तो होना ही है। जेडाई कहता है, लेकिन मैं ज्यादा चिंतित इस बात से हूँ कि मेरे बॉयफ्रेंड को कैसा फील होगा, और तुम्हें भी मिलिन, इस बिजनेस में होने के लिए तुम्हें बहुत कुछ छोड़ना होगा, लेकिन असली जिंदगी में तुम्हें इतनी सेक्रीफाइस करने की जरूरत नहीं है। अगर इसका मतलब है कि तुम्हें अपना फेम बनाए रखने के लिए वो खोना होगा जो तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट है। मिलिन कहती है, ये मेरे लिए बिल्कुल ठीक है, मुझे परवाह नहीं है कि आपके लिए कौन है जो आपके करीब है। और वो अपनी उंगली जेडाई के उंगली के साथ टच करती है। जेडाई ये देख के अपना हाथ हटा लेता है और कहता है, बात ये है कि मैं सच में अपने बॉयफ्रेंड से बहुत प्यार करता हूँ और मैं उसका दिल नहीं तोड़ सकता। शायद वो अभी रो रहा होगा। I am sorry, मुझे घर जल्दी जाके उसे चेयर करना होगा। और जेडाई वहाँ से चला जाता है। मिलिन कमेंट करती है, बॉयफ्रेंड ऑफ द ईयर। फिर रे और टाइफून को रे के घर में दिखाया जाता है। रे कहता है, मेरा सब सोशल मीडिया अकाउंट्स खत्म हो गया है, वो गंदगी खोजने में बहुत अच्छे हैं, उन्होंने मेरे पूर्वजों का भी पता लगा लिया, लोग मेरे बचपन के फोटोज भी शेयर कर रहे हैं और वो मुझ पर फटकार रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि मैं सिर्फ एक कैफे वर्कर था जो पीजेडाई के साथ रहना डिजर्व नहीं करता। टाइफून कहता है, शांत हो जाओ, ट्रोल्स को मत सुनो।
रे कहता है, मैं नहीं सुनना चाहता, लेकिन जब भी मैं इसे देखता हूँ तो मुझे मिल जाता है। वो लोग इतना मीन क्यों हैं? मैंने किसी का खून नहीं किया है। टाइफून कहता है, क्या मुझे स्क्रीन ग्रैब्स लेने में तुम्हारी हेल्प करनी चाहिए? तुम उन पर मुकदमा कर सकते हो और अमीर हो सकते हो। रे कहता है, नहीं, मैं उनकी तरफ देखना भी नहीं चाहता। लेकिन क्या तुम जानते हो कि सबसे बुरी चीज क्या है? इंटरनेट पे सब कुछ हमेशा के लिए रह जाता है। यहाँ तक कि मैं मर जाऊँ और तीन बार पुनर्जन्म ले लूँ, तब भी वो न्यूज़ एग्जिस्ट करेगा। टाइफून कहता है, लेकिन लोग उस पर ध्यान देना बंद कर देंगे, वो जल्दी इन सब चीजों के बारे में भूल जाएंगे। रे कहता है, लेकिन मैं नहीं, यहाँ पे पीजे रही है, मेरे कारण उसे परेशानी हुई, वो शायद मेरे ऊपर बहुत गुस्सा है, उसने पूरा दिन मुझसे बात भी नहीं किया। टाइफून कहता है, वो शायद बहुत बिजी है, इसके बारे में ज्यादा मत सोचो। रे कहता है, फोन, क्या तुम आज रात मेरे साथ रहोगे? टाइफून कहता है, हाँ, मैं भी पीपीएस के साथ रहने के लिए घर नहीं जाना चाहता हूँ। रे कहता है, क्यों, क्या तुम दोनों की लड़ाई हुई है? टाइफून कहता है, कल पीपीएस की मॉम के साथ एक छोटी सी समस्या थी। रे कहता है, तुम्हारा? टाइफून कहता है, नॉट रियली, कल अचानक उन्होंने हम दोनों की रिलेशनशिप के नेचर के बारे में पूछी। रे कहता है, और पीपीएस ने क्या किया? टाइफून कहता है, कुछ नहीं, यही तो प्रॉब्लम है। रे कहता है, हम दोनों ही मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। फिर वो दोनों ड्रिंक करने लगते हैं। फिर वो दोनों बहुत ज्यादा पी लिए होते हैं। रे कहता है, मुझे लगता है यही टाइम है सब कुछ खत्म कर देने का, मुझे इस सपने से जागना होगा, मैं बहुत लंबे समय से सपने में जी रहा हूँ। टाइफून कहता है, मैं भी, मुझे लगता है मुझे खुद से झूठ बोलना बंद कर देना चाहिए, मैं अब और कायर बन के नहीं रह सकता, मैंने पहले ही उसके साथ चार साल से रहा है, मुझे पहले साल में ही एहसास हो जाना चाहिए था कि मैं उसे कभी नहीं बदल पाऊंगा। रे कहता है, जब हम किसी से प्यार करते हैं तो क्या हम उम्मीद के लायक नहीं होते? अगर मुझे पता होता कि चीजें इस तरह होने वाली है तो मैं पहली बार में उसके प्यार में नहीं पड़ता। टाइफून कहता है, लेकिन एटलीस्ट हमारे पास कुछ अच्छे समय थे और हमने एक साथ मेमोरीज बनाई। रे कहता है, क्या तुमने कोई डिसीजन लिया है? टाइफून कहता है, हाँ, मैं थक गया हूँ। रे कहता है, शायद फिर कभी किसी से प्यार करने की मेरी हिम्मत नहीं होगी। और वो दोनों गार्डन में ही लेट जाते हैं और रोने लगते हैं। और दिखाया जाता है जेडाई उनकी बातें सुन रहा होता है। फिर दिखाया जाता है जेडाई रे को गोदी में उठा के ले आके बेड पे सुला देता है। रे कहता है, पी जेडाई तुम कब आए? जेडाई कहता है, तुम आंगन में सो जाने से पहले तुम लोग वहाँ पे क्यों थे? तुम्हें मच्छरों से डर नहीं लगता?
रे कहता है, टाइफून कहाँ है? जेडाई कहता है, मैंने उसे उठा दिया और ठीक से बेड पे जाके सोने के लिए कहा। वो नीचे सो रहा है और मैंने उसके फोन से उसके बॉयफ्रेंड को कॉल कर दिया है। वो शायद जल्दी ही आके उसे यहाँ से ले जाएगा। मैं तुम्हारे लिए उसे चेक करके आता हूँ। और वो उठने जाता है तो रे उसे रोक देता है और कहता है, यहाँ पे रहो, कहीं मत जाओ। जेडाई कहता है, वो कौन था जो बोल रहा था कि सपना खत्म हो गया है? तुम्हें आज रात को सजा मिलने वाला है मुझसे ब्रेकअप करने के बारे में सोचने के लिए। और रे को किस करने वाला होता ही है। तभी कॉलिंग बेल बजती है। पियर्स का भी क्या टाइमिंग है। जेडाई कहता है, मेरे वापस आने के बाद तुम्हें ये मिलने वाला है। और जेडाई चला जाता है। रे खुद से कहता है, रे तुम्हें खुद को इकट्ठा करना होगा। जब भी तुम नशे में होते हो तो तुम उसे हमेशा दे देते हो। फिर जेडाई जाके गेट ओपन करता है। जेडाई और पियर्स एक दूसरे को देख के चौंक जाते हैं। जेडाई कहता है, तुम्हारा बॉयफ्रेंड अंदर है, अंदर आओ। फिर दोनों अंदर जाते हैं। पियर्स कहता है, मुझे कॉल करने के लिए थैंक यू। जेडाई कहता है, यू आर वेलकम. फिर कहता है, मैंने सुना कि तुम लोग मुश्किल दौर से गुजर रहे हो। पियर्स हाँ कहता है। जेडाई कहता है, हम सभी गुजर रहे हैं। फिर पियर्स टाइफून को अपनी गोदी में उठा के बाहर ले आता है। जेडाई भी उनको हेल्प करने के लिए बाहर तक छोड़ने आता है। फिर पियर्स टाइफून को ले जाके कार में बैठा देता है और जेडाई से थैंक यू कहता है। फिर जेडाई अंदर चला जाता है और पियर्स भी टाइफून को लेके चला जाता है और दिखाया जाता है वही लड़की फिर से उन लोगों की फोटोज लेती है। फिर जेडाई बेडरूम में जाके देखता है रे वहाँ पे नहीं है। रे पीछे से उसकी आंख में हाथ रख के कहता है, किसने कहा था कि मैं इसे अभी पाने जा रहा हूँ? जेडाई उसका हाथ पकड़ के उसे बेड पे फेंक देता है और उसे किस करने जाता है। इधर पियर्स भी टाइफून के करीब जाता है और उसे किस करने वाला होता है। तभी एपिसोड एंड हो जाता है। तो फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।